हाई गाईज मैं विनोथ और आप देख रहें एट्टेग इकोडी चैनल सो गाईज आज की इस वीडियो में आपको बताने वलाऊं कि आप OPPO F21S PRO में सोटर सेटिंग कैसे नेबल करेंगे सो गाईज चलिए आज की वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले आपको सेटिंग आना है सो गाईज सेटिंग पर क्लिक करते हैं इस पर क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा से नीचे आना है यहाँ पर आपको सिस्टम सेटिंग पर क्लिक करना है इस पे क्लिक करने के बाद जैसे आपको अपने फोन में सोटस सैटिंग अनेबल करना है उससे पहले आपको अपने फोन में डवलपर आप्शन अनेबल करना पड़ेगा तभी आप अपने फोन में सोटस सैटिंग अनेबल कर पाएंगे और guys आपको अपने phone में developer option enable करना है तो guys मैंने उसके उपर big video बना रखा है आप eye button में आके देख सकते हैं So guys यहाँ पर आपको थोड़ा से नीचे आना है यहाँ पर guys आप देख रहें मैंने अपना developer option पहले से enable कर रहा है So guys मैं developer option पर click करता हूँ इस पर click करने के बाद यहाँ पर आपको थोड़ा से नीचे आना है यहाँ पर आपको एक option मिल जाएगा So tips का So guys यह हमारा So tips setting अगर आप इस setting को enable कर देंगे और guys आप अपनी phone की screen पर test करेंगे तो guys आपको So tips दिखाई देगा अगर आप इस setting को enable कर देंगे तो इस setting को enable करने से पहले अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को like and share कीजिगा और guys हमारे channel को जरूँ सब्सक्राइब कीजिगा So guys मैं setting को enable कर देता हूँ इसको enable करने के बाद Guys आप अपनी phone की screen पर test करेंगे तो guys आपको so tips दिखाई देगा So guys इस तरीके से आप so tips setting को enable कर सकते हैं और guys आप कोई वीडियो इंटरेस्टिंग लगा तो वीडियो को like and share कीजिगा और guys हमारे channel को जरूँ सब्सक्राइब कीजिगा तब तक के लिए बाबटटा thank you